हमारे धर्म ग्रंथों में बहुत तरीके के नियम बताए गए हैं कि माँ लक्ष्मी किन चीज़ों से प्रसन्न होती हैं और कैसे आप छोटी छोटी उपाय से माँ लक्ष्मी को आकर्षित कर सकते हैं। जब भाग्य साथ ना दे तब जीवन की मुश्किलें ज़्यादा परेशान करती हैं। वैसे तो जीवन में सुख दुख लगा रहता है, लेकिन जब भाग्य पूरी तरह से साथ ना दे ना तो अच्छी चीज़ें भी बुरा ही फल देती है। अपने लोग भी दगा ही देते हैं। धोखा कदम कदम पे मिलती है। धन की मुश्किलें हर कदम पे। हाथ आया हुआ पैसा कहाँ ना कहाँ चला जाएगा, कभी बीमारियों में, कभी कर्जों में फंस गए, यानी कि तमाम तरह की दुनिया भर की जितनी भी टेंशन है वो आपके जिम्मे आ जाती है। लेकिन इन तमाम चीज़ों से बाहर निकलने के लिए हमारे ज्योतिष में बहुत सारे उपाय हैं। आप कोई भी एक उपाय लगातार करें, एक नियम बनाकर करें तो जीवन की मुश्किलों से आप बच सकते हैं, बाहर निकल सकते हैं। आज हम आपका ज़्यादा समय नहीं लेंगे, बस दो मिनट का वीडियो है, आप ध्यान से सुनिएगा हम आपसे क्या कहना चाहते हैं। अब लक्ष्मी को भला कौन नहीं चाहता कि वो उनके घर में रहे और वहीं रह जाए, कहीं ना जाए। बस धन पीसने की जो चक्की होती है जहाँ से सोने के मोहरे निकलते हैं, बस वो ऐसे ही निकलती रहे और माँ लक्ष्मी बरसाती रहें, कनक बरसा, कनक धन वर्षा। तो चलिए आज एक छोटा सा प्रयोग बताएँगे। आज हम महिलाओं की बात करेंगे क्योंकि महिलाओं के जिम्मे बहुत सारी चीज़ें हैं उनके जिम्मे में, और ये चीज़ों को वो बेहतर तरीके से निभाती भी हैं, क्योंकि घर की महिलाएँ तो लक्ष्मी होती हैं, लक्ष्मी स्वरूपा होती हैं, लेकिन साक्षात लक्ष्मी को प्रसन्न करना उनके हाथों में है। बहुत ही सिंपल है। आपके घर में रोटियां बनती होगी, अब सुबह में बने या शाम में बने या दोपहर में बने, बहुत सारे लोग तीनों बेला रोटी खाते हैं, कोई बात नहीं। अब जब भी रोटी आपके घर में बनती है, आटा तो गूंथते होंगे। एक बात हमेशा याद रखिएगा, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, ढेर सारा आटा गूंथ लिया, रख दिया फ्रिज में। आप ऐसी गलती ना करें। कभी-कभी ज़्यादा आटा आपने गूंथ लिया है, भूल से रखना पड़ा, संयोग तो अलग चीज़ है, फिर तो आप आटा में हमेशा ही मुट्ठी का दाग देकर रखें। कभी भी आटा का गोल बनाकर पिंड की तरह मत रखिएगा, ये दोष लगता है। एक बात हमेशा याद रखिएगा, गोल नहीं रखना है। हाथों में, हाथों की जो उंगली की मुट्ठी है ना, बांध कर आटा में अच्छे से चुभो दें। लेकिन आज हमारा टॉपिक कुछ और है कि आटा गूंथते समय आप क्या डालें कि जीवन की कष्ट समाप्त हो जाए, परेशानियां समाप्त हो जाए। तो जब आप आटा गूंथती हैं, चाहे कभी भी गूंथें, सुबह से लेकर शाम तक, या तो दूध से ही पूरा का पूरा दूध से आप गूंथ सकती हैं, या फिर पानी से गूंथे पर एक चम्मच उसमें दूध डाल दें, आधा चम्मच भी चलेगा, लेकिन दूध जरूर डालिए। जब भी आप बनाती हैं रोटी, तीन बार आटा गूंथती हैं, एक बार गूंथती हैं, जो भी करती हैं, रोज करें, रोज करें, आना ही पड़ेगा माँ लक्ष्मी को, क्योंकि जब आप गैस चूल्हे पर उस रोटी को फुलाएंगी, सेकेंगी, यानी जो आपने दूध डालकर आटा को गूंथा है उसकी रोटियां बनाएंगी, चूल्हे के आग पर जब वो रोटियां फूलेंगी, उसकी जो एक सौंधी सी खुशबू उठेगी ना, वही तो माँ लक्ष्मी को बुलाएगा। वो निगेटिविटी को समाप्त करता है और खुशियों को बढ़ाता है।